जी लेक्चर के अगले हिस्से की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट चैप्टर सेवन स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट टू है, ठीक है। एक वेरी लेंथी चैप्टर की निस्बत सीखते सिखाते हुए ज़्यादा बेहतर ये होता है कि कोई एक लेंथी चैप्टर ना हो, बल्कि उससे ज़्यादा बेहतर है दो छोटे छोटे चैप्टर्स हों, ताकि चेक पॉइंट लगते रहें और हमारे टेस्ट के लिए चैप्टर्स भी तैयार होते रहें साथ साथ। तो इसीलिए परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का टॉपिक चूँकि थोड़ा सा लेंथी था, उसने क्या किया, इसके दो हिस्से कर दिए और अच्छा किया। एक पार्ट वन, पार्ट पार्ट वन हम पढ़ चुके हैं। पार्ट वन में हमने क्या स्टडी किया है परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में, कि टाइप्स ऑफ परफॉर्मेंस क्या है, एसेंशियल्स ऑफ वैलिड परफॉर्मेंस क्या होते हैं, फिर उसके बाद एप्रोप्रिएशन की बात की हमने, और लास्ट में डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। यानी डिस्चार्ज क्यों रेलिवेंट है परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से? डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट असल में वो केसेस हैं जिनमें कॉन्ट्रैक्ट को फिर परफॉर्म करने की जरूरत नहीं रहती। आज हम स्टडी करने जा रहे हैं <clears throat> परफॉर्मेंस में <clears throat> who can perform the contract, contract कौन परफॉर्म कर सकता है। ज्यादा बेहतर होता अगर हम इसके बजाय वर्ड यूज करते who can perform the promise, क्योंकि एक ही बात है, वैसे एक ही बात है, लेकिन मुझे ये ज्यादा मैं इसके साथ कंफर्टेबल हूँ। कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करने से मतलब क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्ट में जो प्रॉमिस एग्री किए गए हैं वो कौन परफॉर्म करेगा। और फिर हम रूल पढ़ेंगे जॉइंट प्रॉमिस। जॉइंट प्रॉमिस के बारे में पहले हम सीख चुके हैं क्या? है? अगर जॉइंट प्रॉमिस की डेफिनेशन क्या है जॉइंट प्रॉमिस की, जब किसी प्रॉमिस में एक से ज्यादा प्रॉमिसर्स या एक से ज्यादा प्रॉमिसेस या दोनों हों उसे जॉइंट प्रॉमिस कहते हैं। जॉइंट प्रॉमिस कौन सा प्रॉमिस है? जिसमें एक से ज्यादा प्रॉमिसर्स या एक से ज्यादा प्रॉमिसेस या दोनों हो। प्रॉमिसर दो, प्रॉमिसी एक, जॉइंट प्रॉमिस है।
या।
प्रॉमिसर एक, प्रॉमिसी दो, प्रॉमिसर दो, प्रॉमिसी दो, प्रॉमिसर एक, प्रॉमिसी भी एक, ये जॉइंट प्रॉमिस नहीं है। लास्ट वाला सिंगल प्रॉमिस कहलाता है जिसमें प्रॉमिसर भी एक हो, प्रॉमिस यानी कॉन्ट्रैक्ट में एक ही प्रॉमिसर लिखा हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एक ही प्रॉमिसर है। अच्छा, एक आखिरी एग्जांपल मुझे बताइए, अगर आपने ठीक बता दी इसका मतलब कंसेप्ट आपका क्लियर।
मैं एक प्रोमिजर हूं, ये भाई प्रोमिजी हैं, मैं सिंगल प्रोमिजर, ये प्रॉमिस। मैंने एग्रीमेंट क्या किया, भाईजान मैं आपको हफ्ते के बाद दस हजार रुपये अदा करूंगा। मैं सिंगल प्रोमिजर, ये सिंगल प्रोमिजी। हफ्ते के बाद मैं खुद नहीं गया दस हजार इनको देने के लिए, मैंने अपने किसी एजेंट को, अपने टीए को, अपने असिस्टेंट को दस हजार दिए, कहा इसको दस हजार दे दो, दे दो, दे दो। अब क्या ये जॉइंट प्रॉमिस हुआ कि नहीं? क्यों? प्रोमिजर दो नहीं है, प्रोमिजर एक ही है, मैं हूं। वो प्रोमिजर के बिहाफ पे हो गया, ये मेरा एजेंट है। हाँ, अगर कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा होता ना, कॉन्ट्रैक्ट में कि मैं और ये मिस्टर ए और mister B shall pay mister C, क्या लिखा होता? Mister A and mister B shall pay mister C, फिर ये जॉइंट प्रॉमिस होता। इसमें जॉइंट प्रॉमिसर्स कितने हैं होते? दो होते, ए और बी, ये दोनों जॉइंट प्रॉमिसर है और प्रॉमिस ही एक ही होता, सिंगल। चलिए, तो जॉइंट प्रॉमिस का कंसेप्ट समझ आ गया। आज हम सिंगल प्रॉमिस का रूल भी पढ़ेंगे और जॉइंट प्रॉमिस का रूल भी पढ़ेंगे। सिंगल प्रॉमिस कौन परफॉर्म करेगा, जॉइंट प्रॉमिस कौन परफॉर्म करेगा, ये रूल पढ़ेंगे। और जॉइंट गैस कीजिए किसमें ज्यादा ट्विस्ट है? जॉइंट प्रॉमिस में। तैयार है फिर सीखने के लिए? अच्छा, इसमें बातें ज्यादातर आप सीख चुके हैं, लेकिन फिर भी पढ़ा। Who can perform कर, पढ़ना क्या है हमने? Performance of the contract part two में पहले who can perform contract, contract को परफॉर्म कौन कर सकता है? कहता है ये डिपेंड करता है कि सिंगल प्रॉमिस का केस है, सिंगल प्रॉमिस का केस है या कि जॉइंट प्रॉमिस का केस है। मेन कंसेप्ट क्या है जो आज हम सीखने जा रहे हैं? कॉन्ट्रैक्ट को, प्रॉमिस को परफॉर्म कौन करेगा? परफॉर्म कौन करेगा, किस पे डिपेंड करता है? सिंगल प्रॉमिस का केस है या जॉइंट प्रॉमिस का केस है? पहले कौन सा पढ़े? सिंगल प्रॉमिस पढ़ते हैं। इन केस ऑफ सिंगल प्रॉमिस कह रहा है कौन परफॉर्म कर, प्रोमिसर परफॉर्म करेगा और कौन करेगा? स्टेप नंबर कौन परफॉर्म, प्रोमिसर करेगा और कौन करेगा? उसी को तो करना चाहिए, उसी ने एग्री किया था, कॉन्ट्रैक्ट किया था। हाँ, प्रोमिसर अगर किसी को एजेंट अपॉइंट करे तो एजेंट भी परफॉर्म कर सकता है, और अगर प्रोमिसर की डेथ हो जाए तो उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव भी अपॉइंट कर सकता है। लेकिन याद रखें एजेंट में और लीगल रिप्रेजेंटेटिव में फर्क है। एजेंट को प्रोमिसर अपनी जिंदगी में अपॉइंट करता है, और लीगल रिप्रेजेंटेटिव प्रोमिसर की डेथ के बाद अपॉइंट होते हैं। तो नॉर्मल रूल क्या है कि who will perform the contract? Single promisor की बात कर रहा हूं। प्रोमिसर खुद करेगा या एजेंट करेगा या लीगल रिप्रेजेंटेटिव करेंगे? प्रोमिसर करेगा, एजेंट करेंगे या लीगल रिप्रेजेंटेटिव? बोले कौन? Promisor, agent, legal representative. Promisor, agent, legal, कौन परफॉर्म करेगा कॉन्ट्रैक्ट? एजेंट, लीगल। लेकिन हर केस में एजेंट या लीगल रिप्रेजेंटेटिव परफॉर्म नहीं करते। अगर कॉन्ट्रैक्ट हो पर्सनल नेचर का या कॉन्ट्रैक्ट में क्लियरली लिखा हो कि प्रोमिसर खुद ही परफॉर्म करेगा, एजेंट के जरिए, लीगल रिप्रेजेंटेटिव के जरिए नहीं, या तो कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हो या पर्सनल नेचर का कॉन्ट्रैक्ट हो, तो फिर कॉन्ट्रैक्ट प्रोमिसर ही परफॉर्म करेगा और कोई परफॉर्म। भाई पर्सनल नेचर के कॉन्ट्रैक्ट की क्या एग्जांपल है? चार दफा एग्जांपल होगी, बस कर दें, आगे भी बढ़ जाएं, इससे आगे भी दुनिया है। क्या पेंटिंग, पेंट करना, art work, singing, art work कोई सा भी ले लें, सिंगिंग भी, पेंटिंग, पेंटिंग भी, टीचिंग भी, शाबाश, ये सारे जो हैं पर्सनल नेचर का कॉन्ट्रैक्ट। अच्छा, अगर कोई पर्सनल नेचर का कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, क्या उसमें लिखा जा सकता है कि प्रोमिसर खुद ही परफॉर्म करेगा? बिल्कुल लिखा जा सकता है, लिखा जा सकता है। तो पहला रूल क्या हुआ कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करने का? प्रोमिसर करेगा या उसका एजेंट करेगा या लीगल रिप्रेजेंटेटिव करेगा। लेकिन अगर पर्सनल नेचर का कॉन्ट्रैक्ट हुआ, यहाँ कॉन्ट्रैक्ट में क्लियरली लिख दिया कि प्रोमिसर, इन दो केसेस में फिर प्रोमिसर ही कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करेगा, एजेंट या लीगल रिप्रेजेंटेटिव नहीं करेंगे। अब केस स्टडी में पहचान लेंगे ये ये पर्सनल नेचर का कॉन्ट्रैक्ट है कि नहीं? नहीं, मेरा ख्याल आप एक ही केस पहचान सकेंगे, बाकी नहीं पहचान, आर्ट वर्क वाला नहीं पहचान सकेंगे, ये पहचान लेंगे। थर्ड पार्टी भी कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म कर सकती है, थर्ड पार्टी भी अगर प्रॉमिस ही मान जाए तो। थर्ड पार्टी आए, कंसीडरेशन में मूव फ्रॉम थर्ड पार्टी, ठीक है, हाँ क्वेश्चन की तरह नहीं, वो वो वाली एग्जांपल, वो जो जेल में चला गया था, उसने अपने बच्चे को अपने दोस्त के हवाले कर दिया था। अब मुझे बताइए कि अब जो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म हो रहा है, फर्ज कीजिए वो जो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म हो रहा है, कंसीडरेशन तो उस पार्टी को नहीं मिल रही, वो तो थर्ड पार्टी को मिल रही है, क्या वो वैलिड है? बिल्कुल वैलिड है।
ठीक है, ये भाईजान की लड़ाई हो रही, लड़ाई हो रही, ये भाईजान के तीसरे भाईजान करीब हैं। उन्होंने कहा हाँ मैंने सुना था कि जो, अ, झगड़ा ह-, हक पे है झगड़ा छोड़ दे उसके लिए भी जन्नत, और जो नाहक है झगड़ा छोड़ दे उसके लिए भी जन्नत। तो इनको तो अगर ये झगड़ा आपस में छोड़ देते दोनों को जन्नत मिल जाती, नहीं छोड़ रहे तो क्यों ना मैं अपनी ट्राई करूं, मैं अगर इनका झगड़ा ख़त्म करवा देता हूं उम्मीद है मुझे भी जन्नत मिल जाएगी। इन भाईजान ने कहा क्या मसला है? उन्होंने कहा वो मेरे दस रुपये नहीं दे रहा। उन्होंने कहा सिर्फ दस रुपये? उन्होंने कहा नहीं, बात शुरू दस रुपये से हुई थी, अब वो बढ़ गई है, शुरू बात दस। अरे कहा अच्छा कोई बात नहीं, ऐसा करो ये साइड पे बैठो, तुम साइड पे बैठ, उसके बिहाफ पे ये भाईजान दस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये जितने भी है अदा कर देते हैं। क्या ये प्रॉमिस परफॉर्म हो गया? लेकिन जिस पार्टी ने परफॉर्म करना था प्रॉमिसर ने, उसने तो नहीं किया, थर्ड पार्टी ने किया। अच्छा मुझे बताइए, ये जो थर्ड पार्टी है जिसने झगड़ा हो रहा था सवाब की नीयत से उसके पैसे अदा कर दिए, ये प्रॉमिसर था? प्रॉमिसर होता तो पहला असूल लगता। ये उसका एजेंट था, एजेंट होता तो एजेंट वाला असूल लगता। क्या लीगल रिप्रेजेंटेटिव था? अरे सर शुभ शुभ बोले मैं जिंदा हूं अभी, लीगल रिप्रेजेंटेटिव थोड़ा ही है। फिर ये कौन था जिसने प्रॉमिस परफॉर्म कर दिया? Third party. क्या थर्ड पार्टी से अगर कंसीडरेशन एक्सेप्ट कर ली जाए वैलिड है? बिल्कुल वैलिड है। इन भाईजान ने इनसे पच-, सौ पचास दस जितने भी थे पैसे ले लिए, ठीक है, और अगले दिन फिर उनसे मांगने पहुंच गए और कहने लगे तूने थोड़ी पैसे दिए थे तो किसी और ने दिए थे, क्या इनको दोबारा पैसे मिलेंगे? नहीं मिलेंगे। एक दफा याद रखें, कंसीडरेशन एक्सेप्ट कर लेना आप थर्ड पार्टी से, फिर प्रॉमिसर से दोबारा पैसे नहीं मांग सकते, मांगने चाहिए भी नहीं। कि मांगने चाहिए? नहीं मांगने चाहिए। क्यों? मिल तो गए आपको, इससे कुछ फर्क थोड़ी पड़ता है पैसे किसने अदा किए। सिंगल परफॉर्मेंस, सिंगल लेने से इनकार कर, खुद सोचें अगर कोई बंदा पैसे लेने से इनकार कर दे तो वो क्या होगा? पागल होगा। शाबाश, बेहतरीन। लॉ की लैंग्वेज में उसे क्या कहते हैं? जो पैसे अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस थी, अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस ने रिफ्यूज कर दिया तो उसका, उसका नुकसान हो।
लेकिन वो तो थर्ड
और थर्ड पार्टी क्या पैसे अदा करना, पेमेंट, ये कोई पर्सनल नेचर का कॉन्ट्रैक्ट है? नहीं, मेरे हाथ से जो सौ का नोट जाएगा वो कोई और होगा, इसके हाथ से सौ का नोट जाएगा कोई ऐसे होगा क्या? बैठे बैठे और कुछ नहीं। चलो कोई बात। जॉइंट प्रॉमिस के रूल सुन ले, जॉइंट, ये जो सिंगल प्रॉमिस के रूल समझ आ गए, अटेंटिव हो जाए पूरी तरीके से अटेंटिव, अगले दस मिनट बहुत ही अहम है। जॉइंट प्रॉमिस के रूल्स ट्विस्ट आने लगा है, तैयार हैं? पहला कंसेप्ट, रूल्स ऑफ जॉइंट प्रॉमिस में जो liability to perform joint promise क्या है, कौन जॉइंट प्रॉमिस के रूल, यानी जॉइंट प्रॉमिस के जब प्रॉमिसर की तादाद ज्यादा है, एक से ज्यादा हो, कितने कर लें, तीन प्रॉमिसर कर लें, जॉइंट प्रॉमिस हो जाएगा तीन प्रॉमिसर से। प्रॉमिसर की लायबिलिटी क्या है, joint and several, joint several. Joint का मतलब क्या है, ऑल प्रॉमिसर आर लायबल। लिख ले ये जॉइंट एंड सेवरल आपको तंग करेगा लफ्ज। जॉइंट का मतलब क्या है, सब, सब लायबल हैं, एवरीवन is liable. Joint के नीचे लिख लें, जॉइंट का मतलब क्या है, एवरीवन is liable. Joint के नीचे अंडरलाइन करें, हाइब्रिड वाले भी ऑनलाइन वाले भी, जॉइंट के नीचे लिखिए क्या लिखना है, जॉइंट का मतलब क्या है, एवरीवन इज लायबल। अब सेवरल को अंडरलाइन करें, सेवरल के नीचे लिखे for full amount, for full amount. तो जॉइंट प्रोमिसर की लायबिलिटी क्या हुई, हर everyone is liable for full amount. नहीं समझ आई? तीन लोगों ने तीन लाख रुपए लिए इससे, हम तीन लोगों ने तीन लाख रुपए, हम तीन लोगों ने एक दो तीन, तीन लाख रुपए लिए इससे, वादा किया महीने बाद पे करेंगे, महीने बाद इसने मिस्टर ए से कितने पैसे लेने हैं, बी से कितने और सी से कितने, तीन तीन नहीं, कमेटी लॉटरी निकली है क्या, तीन लाख, तीन तीन नौ है ऐसे। वो किसी से भी, क्या वो सिर्फ किसी एक बंदे से पैसे रिकवर करवा सकता है? यस।
Yes sir.
वो जॉइंट का मतलब ही यही है, जॉइंट लायबिलिटी का मतलब क्या है, वो किसी एक पर्सन से भी सारे पैसे रिकवर करवा सकता है। जॉइंट का मतलब है वो किसी को भी पकड़ सकता है और उससे सारे पैसे रिकवर करवा सकता है। असूली तौर पे आपको पहले जहन में ये चीज नजर आ रही होगी कि एक लाख रुपया ए से लेना चाहिए, एक लाख बी से, एक लाख सी से। लॉ कहता है ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। जब जॉइंट प्रॉमिस है ना तो प्रॉमिसी, सुनिएगा, जॉइंट प्रॉमिस के केस में प्रॉमिसी किसी एक प्रॉमिसर से पूरी अमाउंट रिकवर करवा सकता है। जॉइंट एंड सेवरल का मतलब ये है, जॉइंट का मतलब किसी से भी ए बी या सी, सेवरल का मतलब पूरी अमाउंट रिकवर करवा सकता है। ठीक है जी, तीन लाख। अब फर्ज कीजिए इसने मेरे से तीन लाख ले लिए। अब ये भाईजान असल में लॉ का रूल ये है, पहले हमेशा लॉ आउटसाइड पार्टीज को फ्री करता है, बाद में इनसाइड पार्टी को सेटल करता है। बज़ाहिर दिखने में ये मिस्टर ए के साथ ज्यादती है कि वो पूरी अमाउंट लिया तीनों ने है, हैं? पार्टी तीनों ने उड़ाई है, लेकिन पूरी अमाउंट वापस कौन कर रहा है, मिस्टर ए। लेकिन लॉ कहता है आउटसाइड पार्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए हमने उसे राइट दिया, तीनों में से किसी भी एक को पकड़ के सारे पैसे निकलवा लो।
या मेरे से दो लाख इससे एक लाख रिकवर करवा सकता है, या मेरे से डेढ़ लाख इससे डेढ़ लाख रिकवर करवा सकता है। तीन लाख सारे के सारे मैंने दे दिए, अब मेरे साथ ज्यादती होगी, मैंने एक एक्स्ट्रा पेमेंट की क्या? अब दूसरा रूल सुने, क्या मैंने एक्स्ट्रा पेमेंट की? पहला रूल क्या था? प्रोमिजर किसी भी प्रोमिजी से पैसे, सारे पैसे रिकवर करवा सकता है। पहला रूल क्या जॉइंट प्रॉमिस का? प्रोमिजी किसी भी प्रोमिजर से सारे पैसे रिकवर करवा सकता है। इसको लॉ ने क्या नाम दिया? जॉइंट एंड सेवरल लायबिलिटी। दूसरा रूल सुने, अगर कोई प्रोमिजर अपने शेयर से ज्यादा पे कर दे, कोई प्रोमिजर अपने शेयर से तो वो प्रोमिजर फिर पे करने के बाद एक्स्ट्रा अमाउंट दूसरों से रिकवर करवा सकता है। अब मैं क्या करूंगा, एक लाख इससे रिकवर करवाऊंगा, एक लाख इससे रिकवर करवाऊंगा। समझ आई बात की? अच्छा, यहां पे सोचने वाली बात यह है कि लॉ ने ये बात इसको क्यों नहीं कह दी कि तू तो सबसे इक्वल इंसाफ कर, एक एक लाख रुपए लो सबसे। इसको कोई आउटसाइड पार्टी, आउटसाइड पार्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए उन्होंने कहा भाई जो भी हत्थे चढ़ता है उससे सारे पैसे ले लो। एक भी स्ट्रॉन्ग पार्टी आ गई ना जॉइंट प्रोमिजर में से, प्रॉमिस ही पार है। अब फिर प्रोमिजर की टेंशन होगी कि उसने बाकियों से पैसे रिकवर करवाने। कुछ समझ आया? फिर से रूल्स ऑफ जॉइंट प्रॉमिस, पहला रूल क्या है? लायबिलिटी टू लायबिलिटी क्या होगी? जॉइंट एंड सेवरल। अब जॉइंट एंड सेवरल का मतलब क्या है? एक सिंगल प्रोमिजर भी, एनी प्रोमिजर, एक भी हाथ आ गया ना, can be compelled to perform whole contract, उससे सारी की सारी अमाउंट निकलवा सकते हैं। ये बात समझ आया? जॉइंट एंड सेवरल का मतलब क्या है? एक भी काबू आ गया उससे पूरी अमाउंट निकलवा सकते हैं। अब वो पूरी अमाउंट दे के वो तो परेशान फिरेगा। क्यों परेशान फिरेगा? अपने हिस्से से ज्यादा दे। लाने का ठहर जाओ, अभी गम ना करो, अगली बात सुनो। क्या अगर तुमने अपने हिस्से से ज्यादा दे दिया तो क्या होगा? आप दूसरों से रिकवर करवा सकते हैं। यहां पे शायद नहीं लिखा, बुक में लिखा होगा। ये बात समझ आ गई ना? अब अगला point, liability in case of default. अगर फर्ज कीजिए तीन लाख लिया, ये भाईजान कोर्ट में जाके कहते हैं मैं तो बैंकरप्ट हो गया, मिस्टर सी क्या हुआ? हम कहेंगे भाईजान बड़ा अफसोस हुआ। ये कहेगा अफसोस क्यों हुआ? हमने कहा आपका एक लाख मर गया, आपने तीन लाख दिए थे ए बी सी को, सी तो डिफॉल्ट कर गया है, सी तो एक लाख ए दे देगा, एक लाख बी दे देगा, सी की वजह से एक लाख का नुकसान हुआ, आपको बहुत अफसोस हुआ। कहने लगा नहीं अफसोस ना करे, जाके ला पड़े। क्या कहने लगा? अफसोस ना करे, जाके ला पड़े। ला क्या कहता है? कहता है मैं तो ए या बी में से जो मेरे हत्थे चढ़ गया उससे पूरे पैसे, आप इधर ही बैठ जाए, आपको घर वापस नहीं जाने दूंगा जब तक पूरे पैसे नहीं देंगे। अच्छा पूरे पैसे हमने अदा कर दिए, डेढ़ लाख मैंने अदा कर दिया, डेढ़ लाख इसने अदा कर दिया, अब बताइए जो एक लाख का बैड डेट हुआ, अहम पॉइंट, एक लाख का बैड डेट हुआ वो प्रोमिजी का था कि जॉइंट प्रोमिजर रिमेनिंग का? रिमेनिंग का। ये बात समझ आई? वो इसका नहीं है एक लाख में, किसका है? हमारा है। ठीक है, वो जो, अ, था, अ, क्या, अ, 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 गलत आदमी था, रॉन्ग, रॉन्ग नंबर था, वो हम में था, दो तीन नंबर था, वो हम में था। तो ये, ये बात समझ आ रही है। अब सुनिए आगे, अब सुनिए, डेढ़ लाख मैंने दिया, डेढ़ लाख इसने दिया, ये बैंकरप्ट हो गया, नुकसान इसका नहीं हमारा हुआ। अब मैं इसे कह रहा हूं भाई सारा नुकसान तुम अपने पल्ले डाल दो, हैं, मुझे, मुझे तो पचास हजार दो, सारे का सारा नुकसान मुझे बताइए किसी एक प्रोमिजर का होगा कि इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा? इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। ठीक है। अच्छा मुझे एलोकेशन बताइए। अब, अब कहानी थोड़ी कम्प्लेक्स हो रही है। तीन लाख लिया, एक लाख मैंने उड़ाया, एक लाख इसने, एक लाख इनसे, हम तीनों ने तीन लाख लिया। ड्यू डेट के ऊपर ये बैड डेट हो गया, मैंने दो लाख दिए इसको, ए ने दो लाख दिए, बी ने एक लाख दिया, सी ने, सी तो डिफॉल्ट हुआ बैठा है। अब क्या ये प्रोमिजी फारिग हो गया, क्लियर हो गया? क्या हमारा आपस में कोई लेना देना बाकी है? लेना देना बाकी है, वो कैसे? पचास, ये मुश्किल कैलकुलेशन थी। पचास हजार किसने किसको देना है? क्योंकि ये एक लाख बैड डेट हुआ ना, ये नुकसान हमारा है लेकिन इक्वल है। पचास हजार मेरे पेटे पड़ा, पचास हजार इसके पेटे पड़ा। अब मैंने दो लाख दे दिया है तो अपने हिस्से से अब पचास हजार मुझे वापस होना चाहिए, क्योंकि जब इसका लॉस इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा ना, मेरी ओरिजिनल लाइबिलिटी एक लाख थी, इसकी ओरिजिनल लाइबिलिटी एक लाख, इसका एक लाख बैड डेट हुआ, डिस्ट्रीब्यूट किसमें होगा? हम दोनों में आधा आधा। पचास हजार मुझे लाइबिलिटी बढ़ गई, पचास हजार किसकी लाइबिलिटी बढ़ेगी? इसकी। नहीं समझ आई ना? नहीं आई, मुश्किल। ये कैलकुलेशन करेंगे फिर समझ आएगी, कैलकुलेशन के बगैर नहीं आएगी। तो ये डिफॉल्ट वाली बात समझ आ गई। इन लाइबिलिटी, जब कोई, जब कोई प्रोमिजर डिफॉल्ट कर जाएगा जॉइंट प्रोमिजर, तो जो उसका नुकसान है ना, नुकसान वो किन्होंने भरना है? अदर प्रोमिजर ने, प्रोमिजी ने नहीं, प्रोमिजर ने। और कैसे भरेंगे नुकसान? इक्वली। ये, ये इसके ऊपर न्यूमेरिकल कैलकुलेशन आएगी। ए, बेला के पेपर में कैलकुलेटर लेके जाना क्या? हाँ, आज पता चलेगा असाइनमेंट में आपको क्यों लेके जाना। अगर किसी की डेथ हो गई, तो क्या उसके वाली वारसान जिम्मेदार होंगे? बस खत्म कहानी। एक ही डेथ हुई तो, एक प्रोमिसर की डेथ हुई तो उसके वाली वारसान बाकी के जॉइंट प्रोमिसर के साथ लायबल होंगे। सारे जॉइंट प्रोमिसर की डेथ होगी तो सबके लीगल रिप्रेजेंटेटिव हो गए।
गाड़ी खाई में चली।
हाँ, गाड़ी खाई में चली गई। लेकिन याद रखें, जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव लायबल होते हैं ना, ये यूनिवर्सल रूल याद रखिएगा, वो उस हद तक लायबल हैं जित-, जिस हद तक उन्हें प्रॉपर्टी मिलेगी। अगर उन्हें पता चले ना कि प्रॉपर्टी में से हिस्सा मिल रहा है लीगल रिप्रेजेंटेटिव एक लाख और लाइबिलिटी अदा करनी है डेढ़ लाख की, वो कहेंगे हम तो इसको जानते नहीं, जो मर गया अल्लाह बख्शे इसको, पता नहीं कौन था। भी ऐसे ही होगा ना, एक लाख की प्रॉपर्टी मिलनी है, एसेट एक लाख का आया, लाइबिलिटी डेढ़ लाख की होगी, तो लीगल रिप्रेजेंटेटिव क्या कहेगा? कहेगा मैं नहीं इसको जानता था, ले जाओ जो मर्जी करो। इसीलिए लाइबिलिटी जो है किस अमाउंट तक होगी? अप टू स्टेट। शाबाश। और अगर रिलीज कर दिया जाए, आखिरी पॉइंट आज का, रिलीज कर दिया जाए, ए बी सी तीनों ने तीन लाख रुपया इससे लिया, ड्यू डेट आ गई महीने बाद, ये हमसे पैसे लेने के लिए आगे, हम तीनों बैठे हैं, ये कहने लगा सर आप, आपसे तो मैं पैसे मांग ही नहीं सकता सर, आप अपनी खुशी से दे दें पैसे जो आपने देने हैं, एक लाख रुपया तो दे दें, वरना मैं, मेरी तरफ से आपके लिए कोई डिमांड नहीं है। हैं? मैंने कहा रिस्पेक्ट करता हूं सर आपकी, आपको रिलीज करता हूं। क्या करता हूं? रिलीज का मतलब सुन लीजिए क्या है, किसका रिलीज का मतलब ये नहीं है कि इसने एक लाख की बैड डेट की एंट्री पास कर दी।
रिलीज का।
रिलीज का मतलब ये है कि तीन प्रोमिजर थे, उनमें से एक से ये पैसे नहीं मांगेगा। तो किसने रिलीज किया मुझे? प्रोमिजी ने। आखिरी कंसेप्ट आज का, दो मिनट मजीद। किसने रिलीज किया? प्रोमिजी ने एक प्रोमिजर को रिलीज कर दिया। सर आपकी रिस्पेक्ट करता हूं, आपसे डिमांड नहीं करूंगा। बाकी दो लायबल होंगे कि नहीं? कितनी अमाउंट के? तीन लाख के। अब डेढ़ लाख किसने दे दिया? डेढ़ लाख किसने दे दिया? भाई देगा कि नहीं? सुन रहे, रिलीज का मतलब वेव ऑफ करना नहीं है। रिलीज का मतलब वेव ऑफ करना, मुझे रिलीज कर दिया मतलब कहना सर मैं आपसे पैसे मांग ही नहीं सकता, मैं तो आपका स्टूडेंट हूं, ये स्टूडेंट है, ये नहीं है, ये स्टूडेंट है, नहीं मांग सकता। मैंने कहा बहुत अच्छे, मैं घर जाके सुकून से बैठ गया। डेढ़ लाख इसने दे दिया, डेढ़ लाख इसने दे दिया, बेल हुई, डोर बेल हुई, मैंने दरवाजा खोला, ये दोनों मौजूद थे। मैंने कहा अब किस लिए, मुझे तो उसने रिलीज कर दिया है। कहने लगे उसने प्रोमिजी ने रिलीज किया है, अदर प्रोमिजर ने रिलीज नहीं किया। उस्ताद होंगे तो उसके होंगे, पैसे निकाले इधर, एक्स्ट्रा दे। भाई एक्स्ट्रा पे किया है कि नहीं? अब इन्होंने जो एक्स्ट्रा पे किया है वो मुझे वापस करना चाहिए कि नहीं?
ये है रिलीज का concept. Liability in case of release of joint promisor. अगर किसी एक को रिलीज कर दिया जाए, याद रखिए पहला असूल, जॉइंट बाकी के जॉइंट प्रोमिसर रिलीज नहीं होंगे। Release of one promisor is not release of all promisor. वो बाकियों को पकड़ के पैसे निकलवाएगा प्रोमिसी। और अगली भी कहानी सुन लें, क्या कि जो प्रोमिसी सो रिलीज, जो प्रोमिसर रिलीज हुआ है ना, उसे रिलीज प्रोमिसी ने किया है, वो प्रोमिसर को स्टिल लायबल है। फिर से पढ़ें, जो रिलीज के केस में जॉइंट प्रोमिसर डिस्चार्ज, जो रिलीज हुआ है प्रोमिसर वो डिस्चार्ज हुआ है, वो साइड पे हो गया, अदर प्रोमिसर रिलीज नहीं हुए। और जब अगला पार्ट, जब अदर प्रोमिसर अपना शेयर पे कर देंगे ज्यादा पूरी अमाउंट, तो अदर प्रोमिसर मुझसे रिकवर, क्यों? क्योंकि मुझे अदर प्रोमिसर ने तो रिलीज नहीं ना किया, तो जिस प्रोमिसी ने किया। भाई बात समझ आ रही? ये थे हमारे रूल्स ऑफ जॉइंट प्रॉमिस। चारों रूल बहुत अच्छे हैं और इनके ऊपर बहुत अच्छी केस स्टडी टेस्ट हो सकती है और होती भी है। भाई कुछ को समझ आया? एक कंसेप्ट अभी छुपा लिया आपसे, ये स्टडी टिप क्या है, ये कल आपने पूछना है। अभी तक बताया कोई प्रॉब्लम तो नहीं थी, समझ आ गए? चलिए आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज।